हेलो फ्रेंद्स वाल्कम बाग टू माई चानल तो जैसा कि मुझे पता है कि आपने मेरा एक शॉर्ट वीडियो देखा होगा उसमें आपने देखा होगा कि मेरा वीडियो आ रहाए का 12,8,20 को तो आज है 12,8,20 तो आज का वीडियो है कि हम न्यूस प्रेपर से वाल डेकोर कैसी बनाते हैं तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं तो मैं आपको आइटेम्स दिखाती हैं प्याकिया चाहिए तो हमें एक पैंसल चाहिए, सिसर और हम कुछ ये न्यूस पैपर्स के पीसे लेंगे, कलरफुल शीट्स और मैंने कैसे रोल बना लिये थे, वो मैं आपको बता हूंगे कैसे बनाने हैं, फैबिकॉल और एक कर रिफिल, आप कोई से भी रिफिल ले लेना या फिर ऐसी कोई राउंड चीज ले लेना, अब हम अपना वाल डेकर बनाने स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहने मैं आपको ये बनाना से खाओ, इसे बनाने के लिए हम इसके साइट से शुरू करेंगे, और हम इसे रब के ऐसे, इसे राप करेंगे, इसके उपर, इसे, और इसे, और हम इदा ब्रियो लगा देंगे, और अब हम इसे ऐसे कर देंगे, इसे हम थोई दे के लिए पकड़ के रखेंगे, नीटो फिर ये निकल जानेगा, और हम रिफिल को निकाल लेंगे, ठीक है, अब हमारी ये रेडी हो गए, हमें ऐसे टैंड चाहिए, ठीक है, अब हम इ अब हम इसे करके, फोल्ड कर देंगे, ऐसे, आप इन शीट्स का साइस बड़ा भी ले सकते हैं, मैं आपको भी छोटे बनागे देगा, आपको यह और डिजाइन का भी बना सकते हैं, ऐसे करके हम इन सब को फ्लाट कर देंगे, अब यह टैन है, तो हम इन में से फाइब लेंगे, इनको ऐसे रख देंगे, हम इसे फाइब रखेंगे, अब हम इन पे ग्लू लगा देंगे थोड़े थोड़ा, और हम अपनी फर्स्ट स्टिक को ऐसे करके स्टिक कर देंगे, हम इनको फोड़ थोड़ा पास रखेंगे, जिससे सारे कवर करता है, इनको ट्राइ होने में थोड़ से टाइम होगा, अब हम ऐसे ही दूसरे लाइन को भी हम कंटिन्यू करेंगे, और इसे हम धेर धेर ही अब करेंगे, यह तो फिर फट जाएगा, एसी करते हम छाएफ पूल अगदिन्यू जाएगा, एसी करते हम इनको पुल अगदिन्यू जाएगा, पुल अगदिन्यू, आप इसे पेंट भी कर सकते, लेकिन मैं अभी पेंट नहीं कर रही हूँ, मैं इन कलर शीट से से डेकुरेट करूँ, ओकी, अब हम अपनी फिफ्ट को भी लगानें, और हम इसे ऐसे करके हैंग करेंगे, तो अब हम इससे इधर डेकुरेट करेंगे, तो हम इसे साइड से रख देते हैं, जिससे के ट्राइब हुचाएं, और अब हम इसे अपनी शीट लेंगे, और इसका पार्ट कट करेंगे, शूआएंगे, और इसे ऐसे फोल्ड करके हम एक हर्ट रॉ करेंगे, इसे करके हम हर्ट रॉ करदीगे, इसे करके हम हर्टॉ करदीगे, अब हम इस होट को पीस्ट कर देंगे हम ऐसा ही सारी जगें लगाएंगे ठीक है अब हम इने फास्ट ली बनाते तो हम एक ऐसी लंबी वो छोटे बड़ी भी है उसके उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है वो एक दिसाइन ही हो जाएगी ऐसी करके करेंगे और फिर इसे कट करेंगे कट करने के पद हमाँ पस तुब होट सो रहा है और आगा मेंगे लाट स्टेक करेंगे बन बाइगा ठीक है ऐसे ही हम इस प्रोसेस को हम कॉंटिन्यू करेंगे जब तक हमारे यह सारे वोल्स कम्प्लीट नहीं है यह बहुत ही सेंपल सा वोल्स डिकार है और अगर आपके मेरे चैनल को सब्स्राइम नहीं किया है तो उसे कर दो क्योंकि मैं बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियोज लाऊंगी और आपको अगर कोई सा भी वीडियो चाहिए तो आप मेरे सेकेंड चैनल पर लिख सकते है क्राफ्ट का वीडियो चाहिए तो उसका भी लिख सकते है या फिर अगर आपको गेम्स की वीडियो चाहिए तो आप उसका भी लिख सकते है मैं उन दौनों के वीडियो जाओ उसमें comment section open है इसमें नहीं है तो आप उसमें लिख सकते हैं और इसमें आप challenges भी लिख सकते हैं मैं उनको पूरा करनी की कोशिश करूँगे तो हमने 4 लगा दिये अब हम ऐसे ही इने continue करेंगे अब हम इने ऐसे ही रख सकते हैं या फिर हम इसे और decorate कर सकते हैं यह देखिए मैंने अभी इसे पेंग शीट से डेकोरेट किया यह मेरत होसा यह रगया है इसे हम धीरे धीरे move करेंगे सबसे पहले तो हम इसे अच्छी तरीके से dry कर लेंगे या फिर आ फिर फिर ट्रायर से भी ट्राय कर लेंगे तो वो जल्दी हो जाएगा क्योंकि थोड़ा सोने हिलता है तो इसे अच्छी से dry करना है बेटर रहेगा उसकी बाद आप इसे कहीं भी हैंग कर सकते है और अगर आपका ऐसे ही हैंग नहीं हो रहा है तो आप क्या कीजिए आप एक रोप लीजिए गोड़ेने के पार उसे जैसे हमने मेरा वीडियो देख लेना उसे एक वोल्ड एक और लेखा था तो एक और वीडियो है मेरा उस पर मैंने आपको बताएगा कि हम ऐसे करके इसमें कर्फ करके एक नौट सी बांग के इस दहर पेस्ट कर सकते हैं तो उससे क्या होगा कि हम वो कर पाएंगे हांग कर पाएंगे अगर ऐसी हो जाएगा मुझे पड़ता है यह ऐसी हो जाएगा कि मैंने भी हांग करके रखा है अगर नहीं होता है तो आप इसे वैसे ही मेरे पहले के वीडियो में देख लिए ना उसमें आपको पता लग जाएगा कि इसे कैसे नौट करना है बाए बाए